नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि ए नाम के जातक एवं N naam के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध, इन दोनों का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। तो अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि ए नाम के जातक एवं N naam के लोगों की जोड़ी कैसी होगी, इस नाम के लोगों का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, आपको बता दें कि ए नाम के जातक N नाम के लोगों के साथ में शादी करना पसंद करते हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि ए नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में न्याय का साथ देना, सच का साथ देना पसंद करते हैं। लेकिन यदि N नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के लोग निकटता के लिए हमेशा तैयार होते हैं, लेकिन ए नाम के लोगों की अंतरंगता में कोई भी रुचि नहीं होती है। मित्रों, आपको बता दें कि N नाम के जातक अपने जीवन में घटी हर एक बुरी घटना को याद रखते हैं, लेकिन यदि ए नाम के लोगों की बात करें तो ए नाम के जातक अपने जीवन में घटित हर एक बुरी घटना को भूलना चाहते हैं, जो कि इन दोनों के बीच में अनुकूलता की कमी को पैदा करता है। लेकिन मित्रों, N नाम के लोगों की इच्छा शक्ति बहुत ज़्यादा मजबूत होती है। इस नाम के जातक दृढ़ इच्छा शक्ति वाले होते हैं एवं इसके कारण A नाम के जातक N नाम के लोगों के प्रति बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं। लेकिन यदि A नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा क्रोधी होते हैं। इस नाम के लोगों को छोटी मोटी बातों पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, जिस गुस्से के कारण इन दोनों के संबंध में इनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं एवं अपने दाम्पत्य जीवन को, अपने वैवाहिक जीवन को यदि आप मजबूत करना चाहते हैं तो आप दोनों को एक दूसरे की कमियों को, एक दूसरे की गलतियों को इग्नोर करना होगा। अपने साथी की गलतियों को आपको भूल जाना होगा एवं अपने साथी को माफ़ करना होगा। यदि आप ऐसा कर पाते हैं तो आप दोनों का संबंध बेहतर होगा। वैसे A नाम के जातक एवं N नाम के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके संबंध की बात करें तो इन दोनों का संबंध सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।